माननीय श्री नीतीश कुमार जी का राष्ट्रीय अध्यक्ष, नेता सदन राज्यसभा माननीय आरसीपी सिंह को साहब को जो राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोनीत किया, हम सारे लोगों ने पूरी ताकत और खुले मन से हमारे नेता माननीय श्री नीतीश कुमार जी सबके लिए यहाँ तक कि विरोधी विरोध करता है, लेकिन ये भी कहता है कि सम्मान देना कोई नीतीश कुमार जी से सीखे। जिस किसी व्यक्ति ने अलायंस के खिलाफ चुनाव लड़ा, उसको बाजाबता सूची बना करके, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, क्षेत्रों में मीटिंग करके पार्टी से निष्कासित किया गया कि सभी दल, सभी घटक दल और अन्य संगठनों के, दलों के संगठनों के बहुत सारे एक ताता लाइन लगा हुआ है मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने के लिए, चूंकि सब है, शालीन है कि जिनको माननीय श्री नीतीश कुमार जी ने आगे बढ़ाया, बहुत कुछ किया, वो लोग बाद में उनके खिलाफ बहुत कुछ बोले और घूम फिर करके बहुत सारी मार्केट देखने के बाद फिर आए और फिर माननीय श्री नीतीश कुमार जी ने उसी बड़े दिल का परिचय देते हुए गले भी लगाया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बीते दो तीन दिनों में जेडीयू में बहुत कुछ बदल गया है। जेडीयू की कमान अब आरसीपी सिंह के हाथों में है और पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में यह फैसला लिया गया है। फैसला सिर्फ यह नहीं है कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह होंगे, फैसला यह भी है कि अगर अंदर खाने कोई खेल चल रहा है जेडीयू के खिलाफ तो उस पर उसका मुकाबला भी डटकर करना है और उसका जवाब भी देना है। कई सवाल हैं, कुछ डेवलपमेंट हैं जिन जिन पर हम बात करेंगे। हमारे साथ जेडीयू के बड़े नेता गुलाम रसूल Baliyavi जी हैं, एमएलसी हैं। सर, कल आपकी पार्टी में कल भी कोई मीटिंग थी, मुख्यमंत्री जी आए हुए थे। आपकी पार्टी के पूर्व विधायक हैं श्याम बहादुर सिंह जी, उनसे हम बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि देखिए ऐसे तो दोस्ती चलेगी नहीं, मैं ठोक के बोलता हूँ, बीजेपी ने हरवाया है और इसका बदला हम बीजेपी से लेंगे। अब शाम रात होते होते एक खबर आ जाती है कि बदला शायद आपने ले लिया है। बीजेपी के बीजेपी से बगावत कर चुनाव लड़ने वाले एक नेता को आप अपनी पार्टी में एंट्री देने जा रहे हैं। अनिल शर्मा बीजेपी के पूर्व विधायक विक्रम और उनकी जेडीयू में उनकी एंट्री हो रही है, ये जानकारी हमारे पास है। अगर इस पर कुछ आप बता सकें।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी, राष्ट्रीय काउंसिल, पार्टी के सभी पदाधिकारी और एक सुर से हम सारे साथियों ने अपने नेता Bihar के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के प्रस्ताव पर इस संकल्प के साथ कि जो माननीय श्री नीतीश कुमार जी का राष्ट्रीय अध्यक्ष नेता सदन राज्यसभा माननीय आरसीपी सिंह को साहब को जो राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोनीत किया, हम सारे लोगों ने पूरी ताकत और खुले मन से समर्थन किया है। तो उनको बहुत बहुत बधाई। और हम सारे लोग पूरी ऊर्जा और शक्ति के साथ अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में और अपने नेता माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के अगुवाई में तत्परता के साथ देश भर में पार्टी का विस्तार और जिन जिन राज्यों में आगामी होने वाला चुनाव है, चुनाव लड़ने के लिए संकल्पित हैं और अपनी तैयारी में लग चुके हैं। अब रहा ये कि किसने क्या किया, तो ये अगर हमारी पार्टी का पूर्व विधायक अगर यदि कोई बात कह रहा है तो उनसे पहले आम Bihar की जनता, आम Bihar का जनमानस और Bihar और देश ने जो माननीय श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में Bihar का डेवलपमेंट समन्वय के साथ, भाईचारा के साथ, आपसी मेल मोहब्बत के साथ, जातिवाद, धर्मवाद, सम परिवारवाद से ऊपर उठकर जो रोल मॉडल दिया है, उस रोल मॉडल को जिस किसी भी व्यक्ति की तरफ से जख्म दिया गया हो, क्षति पहुंचाई गई हो, तो इसका आकलन तो Bihar की जनता करके मर्माहत है। और उसी जनता की जन भावनाओं को पूर्व विधायक हमारे भाई श्याम बहादुर जी ने व्यक्त किया है।
उन्होंने जो कहा वो सही कहा ना। इसका मतलब ये सवाल यह भी था सर कि बदला, अरुणाचल का बदला अपने Bihar में ले लिया। आमतौर पर ऐसा होता नहीं है कि सहयोगी पार्टी से बगावत कर चुनाव लड़ने वाले किसी बागी नेता को अपनी पार्टी में जगह दी जाए। ये खबर है, खबर इसलिए है, उसका आधार क्या है मैं आपको बता देता हूँ। कल जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह से मुलाकात हुई है अनिल शर्मा की, और उससे पहले वो विजय चौधरी से मिल चुके हैं। ये पुख्ता तौर पर जानकारी हमारे पास है और इसलिए और उनके जो करीबी सूत्र हैं उन्होंने भी दावा किया है कि जेडीयू में उनकी एंट्री होने जा रही है। अब जेडीयू उनको लेने जा रही है, उ, उ, उसको लेकर कोई आधिकारिक बयान नहीं है। तो अगर जेडीयू में वो आते हैं तो बदला तो होगा ना सर?
ऐसा है कि अब भी मैं स्वयं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलकर आ रहा हूँ
बिल्कुल।
और एनडीए घटक दल के जितने भी दल हैं उन दलों के बहुत सारे सम्मानित माननीय भी, पदाधिकारी भी और आम कार्यकर्ता भी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय रामचंद्र बाबू से मिलकर आ रहे हैं। तो जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं रामचंद्र बाबू, उनकी जो खासियत है उसमें एक ये भी है कि जिस तरह हमारे नेता माननीय श्री नीतीश कुमार जी सबके लिए यहाँ तक कि विरोधी विरोध करता है, लेकिन ये भी कहता है कि सम्मान देना कोई नीतीश कुमार जी से सीखे।
तो क्या पुख्ता तौर पर आप ये बात कह सकते हैं कि सहयोगी दल में से किसी विधायक को या सहयोगी दल से बगावत करने वाले किसी नेता को जेडीयू में एंट्री नहीं मिलेगी?
देखिए, हमारे यहाँ तो जो भी कोई चुनाव पीरियड में जिस किसी व्यक्ति ने अलायंस के खिलाफ चुनाव लड़ा, उसको बाजाब्ता सूची बना करके, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, क्षेत्रों में मीटिंग करके पार्टी से निष्कासित किया गया। ये भी Bihar की जनता ने देखा। और अन्य दल जो हमारी पार्टी के खिलाफ उम्मीदवार दिए या लड़े या लड़ाए, उनको भी Bihar की जनता देख रही है और वो इंतजार कर रही है जनता कि माननीय नीतीश कुमार जी का एक एक कार्यकर्ता, एक एक सिपाही, एक एक वोटर तो पूरी निष्ठा के साथ धर्म गठबंधन को निभाया।
अदर्स लोगों ने जो किया, जनता इसका समीक्षा कर रही है।
सर, अगले सवाल पर चलेंगे, लेकिन चाहेंगे कि थोड़ा सा आप और इसको क्लियर कर दें कि बीजेपी से बगावत करने वाले किसी नेता को जेडीयू में एंट्री नहीं मिलेगी, ये पुख्ता तौर पर ये कह रहे हैं आप।
मेरे भाई, मैं आपको अभी बताया हूं कि सभी दल, सभी घटक दल और अन्य संगठनों के, दलों के संगठनों के बहुत सारे एक ताता लाइन लगा हुआ है मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने के लिए। चूंकि सब हैं, शालीन हैं, संजीदा हैं, सुनते हैं और जो संभव होता है करते भी हैं।
तो प्रभाव है आरसीपी सिंह का। और सर, क्या हम ये माने कि आरसीपी सिंह जी जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं और आपके दावे के मुताबिक नेताओं में, कार्यकर्ताओं पर उनका जो प्रभाव है दूसरे दलों के नेताओं कार्यकर्ताओं पर भी है, उस प्रभाव का असर होगा और पार्टी मजबूत होगी, कई नेताओं की जो घर वापसी भी होगी, कई दूसरे दलों से भी नेता आएंगे, यानी कि सांगठनिक मजबूती की दिशा में जेडीयू अब आगे बढ़ रही है और इन सारी रणनीति पर चर्चा भी हुई है और इन सारी रणनीति पर काम भी हो रहा है जेडीयू के अंदर खाने।
राष्ट्रीय कार्यकारिणी में, काउंसिल में सर्वसहमति से पूरे देश के आए हुए राज्य इकाई के अध्यक्ष और वरिष्ठ नेताओं समेत हम सारे लोगों ने संकल्प लिया है कि माननीय नेता श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में और राष्ट्रीय अध्यक्ष रामचंद्र बाबू की अगुवाई में पूरे देश भर में संगठन को धार धार देंगे। इसलिए कि पूरे देश में आज राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक समन्वय के साथ, भाईचारे के साथ, न्याय के साथ तरक्की और विकास की जो लकीर माननीय नेता श्री नीतीश कुमार जी ने खींचा, ये रोल मॉडल है देश भर के लिए। और ये सिद्ध कर दिया हमारे नेता ने कि देश का तन्हा और इकलौता नेता जिसका नाम Bihar के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी है, वो सत्ता के लिए राजनीति नहीं करते।
आपकी पार्टी की तरफ से ये दावा किया गया है कि चिराग पासवान अब केंद्र के एनडीए में भी नहीं है। एक तो इस दावे का आधार क्या है और दूसरा क्या जेडीयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में इस बात पर भी चर्चा हुई है कि इसको लेकर बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से जो चुप्पी है वो जेडीयू को खल रही है, क्योंकि Bihar में तो बीजेपी कोटे से मंत्री हैं जीवेश मिश्रा, वो कह देते हैं कि हैं और रहेंगे, दूसरे नेता कहते हैं और रहेंगे, तो बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से कोई अपेक्षा तो होगी ना जेडीयू की।
ऐसा है, कि एनडीए में या धर्म गठबंधन के लिए और अंदर की पूरे सम्मानजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए पूरी भावना मीटिंग के बाद हमारी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल आदरणीय केसी त्यागी जी ने रख दिया, जो पब्लिक डोमेन में भी आ गया और राजनीतिक गलियारों में भी चला आया। ये भी स्पष्ट हो गया है कि हमारे नेता ने पूरी दुनिया के सामने ये रख दिया कि मैं मुख्यमंत्री बनने के लिए, और शायद मैं पहला व्यक्ति हूँ जब बिहार विधानसभा के रिजल्ट आने के बाद मैंने दो टुक कहा था कि बहुत आसान काम नहीं होगा हमारे नेता को मना देना और मना लेना, इसलिए कि ये पुराना इतिहास रहा है कि 2014 में गांव से, कस्बों से, पिछड़ों के लिए, अति पिछड़ों के लिए, सवर्णों के लिए, बहुसंख्यक के लिए, अल्पसंख्यक के लिए कौन सा समुदाय, सेक्टर, विभाग है, कौन सी पंचायत, जिला, प्रखंड है, कौन सा तबका, कौन सा धर्म है जो विकास से अछूता रहा हो। तो इतना करने के बाद देश के पहले नेता हैं जिन्होंने जनादेश देकर फैसला लिया था और 2014 में माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री की ताजपोशी की। तो उस इतिहास को देखने के बाद, रिजल्ट आने के बाद, मुझ जैसे एक कार्यकर्ता को कहीं से भी ये यकीन नहीं था, लेकिन दुनिया ने देखा कि रिजल्ट जिस दिन आया उस दिन घटक दल के सारे शीर्ष नेतृत्व, यहाँ तक कि आदरणीय प्रधानमंत्री, आदरणीय होम मंत्री, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, Bihar के प्रभारी पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय सुशील कुमार मोदी जी, इन सारे लोगों ने विश्वास दिलाया और दबाव बनाया कि हमने चुनाव आपके विकास के मॉडल पर लड़ा है, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में लड़ा है, मॉडल आपका था, चेहरा आप थे मुख्यमंत्री के, तब हमारे नेता ने इसको स्वीकार किया है, बाकी तो दुनिया देख रही है।
देखिए, जो जो लोग नीतीश कुमार को जानते हैं और लोगों की क्या बात करें, लोगों से ज़्यादा तो आप बेहतर जानते हैं, वो ये जानते हैं कि नीतीश कुमार यूं ही कुछ नहीं कहते और आम तौर पर नीतीश कुमार ने जो कहा सार्वजनिक रूप से वो बातें नहीं कही जाती सरकार गठन के बाद इतनी जल्दी। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि देखिए, किसी को भी मुख्यमंत्री बना दीजिए, हमारी तो इस पद में दिलचस्पी है नहीं, मुझे तो पहले ही दबाव डालकर बनाया गया। इसके कई तरह के मायने निकाले जा रहे हैं। इसका एक मतलब यह भी निकाला जा रहा है कि चूँकि मुख्यमंत्री जी सरप्राइज देते रहे हैं तो फिर सरप्राइज की तैयारी में हैं। बीजेपी को एक कड़ा संदेश उन्होंने दे दिया है कि एजेंडा तो जो सात निश्चय का है वही चलेगा, जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बातें होती हैं, कई तरह की बातें हैं। अगर हम आपके ज़रिए समझने की कोशिश करें मुख्यमंत्री जी के उस बयान का मतलब क्या है, क्या समझा जाए उसको?
भैया, ये तो क्लियर कट बयान है, जो सार्वजनिक नहीं था वही सार्वजनिक हुआ। और माननीय श्री नीतीश कुमार जी कभी भी किसी के लिए हार्ड नहीं रहे हैं। दुनिया साक्ष्य है, राजनैतिक कार्यकर्ता इस बात के गवाह हैं कि जिनको माननीय श्री नीतीश कुमार जी ने आगे बढ़ाया, बहुत कुछ किया, वो लोग बाद में उनके खिलाफ बहुत कुछ बोले और घूम फिर करके बहुत सारी मार्केट देखने के बाद फिर आए और फिर माननीय श्री नीतीश कुमार जी ने उसी बड़े दिल का परिचय देते हुए गले भी लगाया। वो कहीं से हार्ड नहीं हो सकते हैं। ऐसा कहाँ मुख्यमंत्री दिखता है या नेताजी जो अपने एक साधारण कार्यकर्ता को आप कह के बुलावे।
आपको लगता है कि जो अरुणाचल में हुआ या चिराग पासवान को लेकर जो चुप्पी है बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व की, चीज़ें इस तरह से आगे बढ़ती रही और एक बहुत महत्वपूर्ण बात केसी त्यागी ने कह दी कि देखिए हमारी बात वाया मीडिया होती है बीजेपी से, जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं, पाँच साल तक सरकार चल पाएगी, ये गठबंधन चल पाएगा? क्योंकि हमारे जेहन में तो हम तो आप ऊब भी गए होंगे, लगातार एक ही सवाल हम आप लोगों से पूछते हैं और ये सवाल है, वाजिब है ना।
ऐसा है कि सरकार चल रही है, न किसी विभाग को कोई प्रॉब्लम है और न किसी किसी योजना को कोई दिक्कत है। सरकार चल रही है, पूरी तत्परता के साथ चल रही है और पूरी सजगता के साथ चल रही है। अब रहा अरुणाचल का। अरुणाचल में के इशू पर जनता दल यू परिवार ही नहीं, हर राजनीतिक चेतना और रखने वाला हर राजनीतिक व्यक्ति भी मर्माहत है, इसका एहसास सबको है। अब रही बात ही कि जनता दल यू ने उसी अरुणाचल में निकाय के चुनाव में, चाहे वार्ड का हो, पंचायत का हो, मुखिया का हो, प्रमुख का हो, जिला परिषद का हो, 80 परसेंट सीटों पर जनता दल यू के हमारे योद्धाओं ने चुनाव जीता है। और अब तो हम लोगों ने, सारे लोगों ने संकल्प लिया है कि अपने नवनिर्वाचित राष्ट्रीय अध्यक्ष रामचंद्र बाबू के नेतृत्व में पूरे देश भर में अपने नेता का मॉडल लेकर के जाएंगे, जिसका इंतजार अन्य राज्य कर रहे हैं। होगी आगे बढ़े।
एक आखिरी सवाल है आपसे, और सवाल लव जिहाद के खिलाफ कानून को लेकर है। आरएसएस की तरफ से बयान आया है, बीजेपी की तरफ से भी आया है कि हमारी इच्छा तो है, लेकिन बीजेपी ने थोड़ा सधे अंदाज में कहा है कि देखिए यहाँ गठबंधन की सरकार है। तो आरएसएस की तरफ से इस तरह का बयान आ जाता है, मध्य प्रदेश में लागू हुआ, यूपी में लागू हुआ, ऐसे बयानों से परेशानी तो होती होगी।
कानून सबके लिए बराबर होता है ना। आज ही के सारे अखबारों में प्रमुखता से यह खबर छपी है कि उत्तर प्रदेश में एक मुस्लिम बच्ची बहुसंख्यक समुदाय के रीति रिवाज के साथ जाकर मंदिर में विवाह किया है। तो कानून का जब नियम और रूल एक है तो इसको फॉलो करना चाहिए। जिस किसी धर्म के यूथ की, युवा की तरफ से अगर ये कुकर्म हो तो इस कृत्य की सज़ा मिलनी चाहिए। तो इसको कब भेजेंगे जेल? कानून जब सबके लिए बराबर तो इसको कब जेल भेजेंगे? अब भी बिजनौर का दो दिन पहले केस आया है और भारतीय संविधान में तो क्लियर कट है ना, आज़ादी का कंसेप्ट जो है वो क्या है, उसको परिभाषित किया है संविधान ने। तो अब सवाल ये उठता है कि जब कानून बराबर है तो अब्दुल्ला पर कोड़े पड़े और महेश छोड़ दिया जाए तो ये तो बहुत कुछ कह रहा है। और जनता दल यू रिलीजियस, धार्मिक और पर्सनल स्वतंत्रता पर किसी भी कीमत पर कोई चोट न बर्दाश्त किया है, न करेगा। अपने क्षमता के अनुसार उसका कंडम करते रहा है, कंडम करते रहे।
तो गुलाम रसूल Baliyavi जी थे और बिल्कुल बेबाकी के साथ हर सवालों का जवाब देते हैं। यही अंदाज और यही मिजाज है इनका और इसी के लिए जाने जाते हैं। इस पूरे इंटरव्यू के ज़रिए हमने बहुत कुछ समझने की कोशिश की। हम ढूंढ रहे थे, मिल नहीं रहे थे, पार्टी के कार्यक्रमों में व्यस्त थे, तो आज हमने इनको ढूंढ निकाला। इस इंटरव्यू में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।